साथियों, जैसा कि आप जानते हैं कि हमारा ट्यूटोरियल चल रहा है माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल फॉर बिगिनर्स और इसके अंतर्गत आज के ट्यूटोरियल में हम जिक्र करेंगे home tab के अंदर Cell Group की और Cell Group से हम क्या कर सकते हैं, किस काम आता है Cell Group, ये सब जानने के लिए इस वीडियो में अंत तक बने रहिएगा। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है मनोज कुमार और आप देख रहे हैं computer Gyan Guruji चैनल। तो आइए सीखते हैं। देखिए, जो Cell Group है home tab के अंदर छोटा सा ग्रुप है, थोड़ा ही काम है लेकिन काफ़ी इंपॉर्टेंट काम है। एग्जाम्पल किस तरह का काम है कि मान लीजिए हमने यहाँ पे इस टेबल में काम कर रखा है और यहाँ पे बीच में हमने कोई रो Insert करनी है या बीच में कोई column Insert करना है, किसी रो को hide करना है, किसी column को hide करना है, इस तरह के बहुत सारे ऐसे ऑप्शन हैं जो यहाँ से आपको मिल जाएंगे। जैसे कि सबसे पहले है यहाँ पे Insert के लिए, यहाँ पे कह रहा है insert cell, insert sheet row, insert sheet column या insert sheet. अब देखिए चारों में सबसे पहले तो इसमें डिफरेंस देखिए, Insert सेल्स क्या है कि हमने कोई भी सेल Insert करना है, किसी भी हम यहाँ पे आ गए, यहाँ पे एक सेल हमने Insert करना है, तो यहाँ पे जब हम Insert सेल पे क्लिक करेंगे तो इधर एक पॉपअप विंडो ओपन हो जाएगी कि हमने सिर्फ शिफ्ट सेल राइट, अगर एक सेल हम यहाँ पे Insert कर दें तो बाकी के सेल राइट में शिफ्ट हो जाए या फिर बाकी के सेल डाउन में शिफ्ट हो जाए, या फिर एंटायर रो Insert करनी है, एंटायर column Insert करना है। सबसे पहले तो हम इन दोनों में से एक करके देखते हैं। अगर हम यहाँ पे क्लिक करेंगे, देखिए मैं नीचे कर लेता हूँ और मैं अभी इसको करता हूँ ओके, तो यहाँ पे एक नया सेल Insert हो गया और ये बाकी के तीन जो सेल थे ये राइट में शिफ्ट हो गए। ठीक है, इस तरह की स्थिति हमारी जो टेबल का जो फॉर्मेट है उसको गड़बड़ा सकती है। जहाँ पे अगर आपको फॉर्मेट की ज़रूरत नहीं है, गड़बड़ा जाए कोई दिक्कत नहीं है, तो आप इस तरह का ये वाला ऑप्शन चूज कर सकते हैं। और डाउन में अगर करेंगे, मैं इसको कंट्रोल जेड करता हूँ, अंडू करता हूँ, अगर हम डाउन में करेंगे, मैं डाउन में करता हूँ ओके, तो ये डाउन में शिफ्ट कर जाएंगे। फिर से कंट्रोल जेड करता हूँ। इसी पोजीशन पे अगर हम पूरी एंटायर sheet, देखिए यहाँ पे क्लिक करते हैं तो भी ऑप्शन नजर आएंगे हमारे पास, ये दोनों एंटायर रो और एंटायर column का, हम यहाँ भी क्लिक करके कर सकते हैं, या फिर इसमें जो अलग से ऑप्शन दे रखे हैं insert sheet रो, यहाँ पे हम क्लिक कर देंगे तो भी ये sheet के अंदर एक रो Insert कर देगा। एक column Insert करना है, ये ध्यान रहे कि जहाँ पे हमारा जो एक्टिव सेल है, जैसे मान लीजिए ये वाला एक्टिव सेल है, तो रो Insert करेंगे तो एक्टिव सेल के अबाउ Insert होगी, और column Insert करेंगे तो एक्टिव सेल के लेफ्ट में एक column Insert होगा। ठीक है, इस बार हम दिखाते हैं आपको करके एक sheet column. तो देखिए हमारी कर्सर पोजीशन हिमांशु पे था ना, तो ये लेफ्ट में एक सेल Insert हो गया। इसी प्रकार डिलीट के लिए हम इस बार इस column के अंदर है, हमने इस column को डिलीट करना है तो उसी column में कहीं भी आप रह सकते हैं। ठीक है, और यहाँ पे डिलीट पे जाके हम कर देंगे delete sheet column, तो वही column डिलीट होगा जिस column के ऊपर हम हैं। इसी प्रकार से रो को डिलीट करना है तो हम रो को यहाँ से डिलीट कर देंगे।
सेम पोजीशन सेल की है, जैसे हमने Insert किया था इसी प्रकार delete cell पे जाएंगे तो आपके पास वही पॉपअप ओपन होगा। फ़र्क क्या होगा, जब हमारे पास Insert का पॉपअप था, इस बार डिलीट का पॉपअप है। हमने एक सेल अप, तब हमने Insert किया था तो शिफ्ट सेल राइट हो गया था। जैसे हम यहाँ पे क्लिक करेंगे तो शिफ्ट कहाँ पे हो जाएंगे, लेफ्ट में शिफ्ट हो जाएंगे, क्योंकि यहाँ से हट जाएगा तो ये लेफ्ट में आ जाएंगे, और एक बढ़ रहा था तो वो राइट में खिसक गए थे। इसी प्रकार डाउन का अगर हमने यहाँ पे Insert किया था तो ये डाउन में चले गए थे, और डिलीट करेंगे तो ये अप हो जाएगा। देखना हम डिलीट करते हैं तो ये बाकी के सेल अप हो गए। ठीक है, कंट्रोल जेड करता हूँ। इसी प्रकार delete sheet के लिए अगर हम यहाँ पे delete sheet पे क्लिक करते हैं तो आपको एक मैसेज मिलेगा, you can't undo deleting sheet. अगर आपने sheet को डिलीट कर दिया तो आप उसको अंडू नहीं कर सकते और आपका जो भी उसके अंदर डाटा है वो सारा ख़त्म हो जाएगा। और यदि आप चाहते हैं कि बेशक से ख़त्म हो जाए तो आप इसको डिलीट कर दें। ठीक है, सोच समझ के डिलीट करें कि गलती से आपने डिलीट कर दिया और आप चाहें कि नहीं डिलीट नहीं करना था तो इसको अंडू नहीं कर सकते हैं। ओके, अगर मैं इस पर क्लिक कर दूंगा, डिलीट कर दूंगा, तो ये वाली sheet जो sheet नंबर थ्री है जिसमें मेरी ये टेबल बनी हुई है, ये परमानेंटली ख़त्म हो जाएगी। ठीक है, इसको मैं कर देता हूँ कैंसिल, मैं नहीं करूँगा इसको डिलीट क्योंकि अभी मैंने आपको और भी कुछ समझाना है। अब चलते हैं फॉर्मेट के ऊपर। देखिए सबसे पहले फॉर्मेट, रो की हाइट और auto fit row height. Example के लिए हमारे किसी रो का फॉर्मेट गड़बड़ा गया है, ये रो इतनी ज़्यादा बड़ी होगी। अगर हमने इसको टेक्स्ट के हिसाब से ऑटो फिट करना है तो देखिए दो तरीके हैं, या तो हम जो डिवाइडर है यहाँ पे ये रो का, हम यहाँ पे अगर डबल क्लिक यूज़ करेंगे तो भी ये ऑटो फिट हो जाएगी, हो जाएगी ना। या फिर हम इस रो पे आएंगे और फॉर्मेट के अंदर जाके इसको हम हाइट इसकी ऑटो फिट कर देंगे, यहाँ पे क्लिक करेंगे तो भी ये ऑटो फिट हो जाएगी। सेम पोजीशन column के लिए है, ऑटो फिट के लिए। डिफ़ॉल्ट विड्थ जो बाय डिफ़ॉल्ट Excel जो प्रोवाइड करता है column की विड्थ, वो विड्थ होगी। अब इसमें दो ऑप्शन बच गए, रो की हाइट और column की विड्थ। इनसे क्या होगा, यहाँ पे हम रो की हाइट के ऊपर आते हैं और हम मैनुअली कितनी हाइट रखना चाहते हैं उस रो की, वो हम डाल सकते हैं। इसी प्रकार column की विड्थ, मान लीजिए मैं यहाँ से एक टेबल बना लेता हूँ, ब्लैंक यहाँ पे बॉर्डर बना लिया, ये आपको नज़र आ रहे हैं। यहाँ से मैं इन सभी को सेलेक्ट कर लेता हूँ और इन सभी की विड्थ देखिए मैं यहाँ पे column की विड्थ यहाँ पे मैनुअली करूँगा चेंज। ये आ गया हमारे पास इधर ये ऑप्शन, इसमें दिखा रहा है आठ पॉइंट चार तीन। अगर मैं यहाँ पे इसकी विड्थ दो करना चाहूँ इन सभी की जो मैंने सेलेक्ट कर रखी है और ओके करूँगा तो इनकी विड्थ ऑटोमेटिक दो की हो जाएगी। तो इस प्रकार आप मैनुअली भी उनकी विड्थ यहाँ पे डाल सकते हैं। फिर आगे चलते हैं, अब आ जाता है इसके अंदर विजिबिलिटी के लिए किसी column को किसी रो को हमने hide करना है, डिलीट नहीं करना है, छुपाना है। और क्यों छुपाते हैं वो मैं आगे फंक्शन बताएंगे, फंक्शन करवाएंगे कि हमारे पास जो भी column है या रो है उसकी हमको ज़रूरत तो है, उसकी रिक्वायरमेंट है उस टेबल के अंदर कनेक्शन के लिए, लेकिन उसको डिस्प्ले करने की ज़रूरत नहीं है, उसको विजिबल दिखाने की ज़रूरत नहीं है, तो हम उसको hide कर सकते हैं। और वो hide किस प्रकार करेंगे, जिस भी column पे या रो पे हम रहेंगे। एग्जाम्पल मैं गुप्ता वाली रो के ऊपर हूँ और इस column के ऊपर हूँ, और हम जो भी column या रो hide करेंगे, मैं यहाँ पे आ रहा हूँ और hide पे जाएंगे तो यहाँ से दिखा रहा है hide रो, hide column या hide sheet. हमने पूरी sheet को ही hide करना है तो वो भी यहाँ से कर सकते हैं। तो हम hide रो करते हैं तो ये देखिए गुप्ता वाला column यहाँ से गायब हो गया, डिलीट नहीं हुआ, गायब हो गया। आप यहाँ पे नंबर्स पे आके देखोगे यहाँ पे चार के बाद छः नंबर दिखा रखा है, यानी कि पांचवा नंबर वहाँ पे छुप रहा है। अगर हमने शो करना होगा तो हम इन दोनों को सेलेक्ट करेंगे, चार और छः को, और वापस से हम यहाँ पे आएंगे और यहाँ से हम कर देंगे इस बार hide के अंदर जाके unhide रो, तो वो जो रो हमारी hide हो गई थी वो unhide हो जाएगी। इसकी शॉर्ट की होती है रो को hide करने के लिए हम कंट्रोल के साथ नौ नंबर दबाएंगे तो देखिए hide हो जाएगी, और कंट्रोल के साथ हम इन दोनों को सिलेक्ट करेंगे पहले तो, और अब कंट्रोल, पहले हमने कंट्रोल नाइन दबाया था hide करने के लिए, अब हम करेंगे कंट्रोल शिफ्ट और फिर नाइन दबाएंगे तो वो unhide हो जाएगी। इसी प्रकार कॉलम्स को हमने column को hide करना है किसी भी column को, तो हम यहाँ पे आएंगे जिस column को हमने hide करना है उसके ऊपर और कंट्रोल के साथ जीरो दबाएंगे तो वो column hide हो जाएगा। unhide करेंगे तो जो hide हुआ है उसके आजू बाजू के दोनों column हम सेलेक्ट करेंगे और इस बार कंट्रोल शिफ्ट जीरो दबा देंगे। ओके, तो ये था hide और unhide के लिए। इसी प्रकार अब हमने sheet को hide करना है तो हम sheet को hide कर पाएंगे। हम यहाँ से sheet के ऊपर यहाँ पे क्लिक करेंगे और हमारी वो sheet hide हो जाएगी। अब देखिए तीन नंबर sheet यहाँ पे दिखाई नहीं देगी आपको, नहीं देगी ना दिखाई। उसको unhide करने के लिए हम वापस यहाँ पे आएंगे और यहाँ पे चले जाएंगे hide unhide के ऊपर और कर देंगे unhide sheet. कौन सी sheet, अगर आपने एक से ज़्यादा hide कर रखी है तो यहाँ पे सारी सीटें दिखाएगा और जो sheet आपने unhide करनी है उसी को सेलेक्ट कर लें और ओके कर दें। ठीक है, तो वो sheet अब वापस से आपकी unhide हो जाएगी। आगे चलते हैं, अब दिखाता है हमारे पास ऑर्गेनाइज सीट्स। भाई sheet को हमने रीनेम करना है, उसका नाम बदलना है, मूव और कॉपी करना है या उसका tab color चेंज करना है। देखिए तीनों चीज़ें क्या है। रीनेम का मतलब इसका नाम sheet थ्री है, यहाँ पे हम या तो डबल क्लिक यूज़ करेंगे, ठीक है, तो ये सिलेक्ट हो जाएगा और यहाँ से हम sheet का नाम चेंज कर पाएंगे, या फिर हम इस पे आएंगे और हम रीनेम पे क्लिक करेंगे तब भी ये देखो हाईलाइट हो जाएगी, सिलेक्ट हो जाएगी और यहाँ पे हम sheet का नाम चेंज कर सकते हैं और एंटर यूज़ करेंगे तो sheet का नाम चेंज हो जाएगा। आगे बता रहा है इसके अंदर हमने मूव और कॉपी करना है, हमने इस sheet को कॉपी करना है, इसकी डुप्लीकेट कॉपी चाहिए या इसको मूव कराना है यहाँ से। तो मूव कराने के लिए देखिए हम यहाँ से इस sheet को पकड़ेंगे और जहाँ भी हमने रखना है हम वहाँ पे इसको यूँ ड्रैग कर देंगे तो ये sheet वहाँ से मूव कर जाएगी। कर गई ना।
या फिर हम इस ऑप्शन को चुन लें, यहाँ से जाके मूव और कॉपी पे हम क्लिक करेंगे तो यहाँ पे सारी सीट के नंबर दिखा रहा है। आपने कौन सी सीट के पास इसको मूव कराना है, कहाँ पे ले जाना है, हम वही सीट चुन लेंगे। हमने यहाँ पे नौ के बाद करना है या सात के बाद करना है और ओके कर देंगे तो ये सीट इसी फाइल के अंदर यानी कि इसी वर्कबुक के अंदर ये यहाँ पे मूव कर जाएगी। अगर हमको इसकी बजाय किसी दूसरी फाइल के अंदर यानी कि दूसरी वर्कबुक के अंदर या नई वर्कबुक के अंदर हमने इस सीट को मूव कराना है तो हम यहाँ पे जाएंगे और अगर दूसरी वो वर्कबुक खुली हुई है तो यहाँ पे दिखाएगा, उस वर्कबुक को चुनेंगे, या नई वर्कबुक में करना है तो न्यू चुनेंगे और ओके कर देंगे तो ये सीट यहाँ से मूव कर जाएगी उस नई वर्कबुक के अंदर या उस एग्जिस्टिंग वर्कबुक के अंदर। मूव नहीं कराना है, हमने कॉपी कराना है इसी के अंदर, यहाँ पे हमने फर्स्ट के ऊपर ही कराना है और उसके लिए हम करेंगे यहाँ पे इसको क्रिएट ए कॉपी और ओके कर देंगे। तो अब आप देखोगे ये फर्स्ट सीट के पहले हमने किया था तो यहाँ पे आ गया चेंज टू के नाम से सीट, और पहले थी हमारी चेंज ये रही, तो दोनों सीट सेम है। हमने क्या कर दिया, उसको कॉपी कर दिया। कॉपी करें या मूव करें, दोनों ऑप्शन आपको समझ में आ गए होंगे। मूव हम यूँ पकड़ के भी करा सकते हैं। इस सीट को मैं डिलीट करना चाहूँ, इसको डिलीट करके दिखाता हूँ। देखो यहाँ पे जाएंगे डिलीट में, delete sheet, और हम यहाँ से इसको डिलीट कर देंगे। तो अब ये जो सीट थी हमने जब अभी कॉपी कराई थी, ये अब अंडू नहीं होगी। ओके, फिर से हम चेंज वाली सीट पे आते हैं और यहाँ पे हमने इसकी कॉपी करनी है तो हम कंट्रोल दबाएंगे और यहाँ से सीट को पकड़ेंगे और जहाँ भी हमने रखना है उसको छोड़ देंगे। तो देखिए इस तरह से भी कॉपी हो सकता है, है ना। तो इसकी शॉर्ट की control plus mouse click and drags, और मूव कराना होगा तो ओनली माउस से यूँ पकड़ेंगे और उसको यूँ ड्रैग कर देंगे। तो शॉर्ट की साथ साथ ध्यान रखना है जिससे आपका काम आसान हो जाता है, ठीक है। अब आगे देखते हैं tab color. हमने किसी भी टैब का कलर, हमने सीट टू इसका कलर चेंज करना है तो वापस जाएंगे यहाँ पे और यहाँ से हम करेंगे tab color, कौन सा कलर चाहिए वही चुन लेंगे तो उस सीट का कलर वही हो जाएगा, टैब का हो गया ना, रेड कलर है, इस पे आएंगे, इस पे आएंगे। ऐसे हम अलग-अलग सीट का tab color चेंज कर सकते हैं। या फिर और सेटिंग्स हमने देखनी, इधर नहीं पहुंच रहे हैं तो हम यहीं पे राइट क्लिक यूज़ करेंगे तो यहाँ भी आपको सारे ऑप्शन मिल जाएंगे। नई सीट Insert करनी है, सीट डिलीट करनी है, सीट का नाम चेंज करना है, रीनेम, मूव और कॉपी करना है, व्यू कोड देखना है, प्रोटेक्ट करना है सीट को, tab color चेंज करने हैं, hide करनी है, unhide करनी है, सिलेक्ट ऑल सीट्स। ओके, सारे ऑप्शन यहाँ पे मिल जाएंगे आपको। यहाँ से भी हम कलर चेंज करके देखते हैं, इसका कलर हम कर लेते हैं ब्लू।
ये लीजिए, इसका ब्लू हो गया, दोनों का कलर चेंज हो गया। वापस हम इसी सीट पे आते हैं अपने पे जहाँ पे काम कर रहे हैं। आगे चलते हैं फॉर्मेट के अंदर, फिर से यहाँ पे आ रहा है आगे प्रोटेक्ट सीट, लॉक सेल। ये दोनों ऑप्शन हम बाद में करवाएंगे, हम सीट प्रोटेक्ट करना बताएंगे जब रिव्यू के अंदर जाके बताएंगे। ओके, फॉर्मेट सेल का ये हम करवा ही चुके हैं। किसी भी सेल का हमने फॉर्मेट चेंज करना है तो हम कंट्रोल वन दबाते हैं अपने कीबोर्ड से, और यहाँ पे हम फॉर्मेट, हमने नंबरिंग किस प्रकार का फॉर्मेट चेंज करना है, उसका हमको क्या डाटा चाहिए वहाँ पे, या उसका अलाइनमेंट क्या रखना है, उसका फॉन्ट साइज़ कलर क्या करना है, बॉर्डर रखना है नहीं रखना है, फिल करना है, उसको प्रोटेक्शन करना है, सारे ऑप्शन आपको यहाँ पे मिल जाएंगे। ये मैं कंट्रोल वन वाला ये ऑप्शन करवा चुका हूँ और आगे भी आपके पास ये आता रहेगा। नई सीट Insert करना था, हमने यहाँ पे सीट Insert करना है, यहाँ पे जाके Insert कर ली थी हमने सीट, यहाँ से कर सकते हैं insert sheet क्लिक करेंगे तो एक नई सीट हमारे पास Insert हो जाएगी ट्वेल्व नंबर। या फिर हम सीट यहाँ से Insert करना चाहें तो यहाँ प्लस के बटन पे यहाँ पे क्लिक करके भी सीट Insert कर सकते हैं। यहाँ पे तेरह नंबर सीट आ गई अब हमारे पास। या फिर इसकी शॉर्ट की है शिफ्ट के साथ एफ इलेवन की आप प्रेस करेंगे तो भी एक नई सीट Insert हो जाएगी, सीट नंबर फोर्टीन। और ध्यान रहे, जब सीट हम Insert करते हैं वो भी अंडू नहीं होगी और जो सीट डिलीट कर दी वो भी अंडू नहीं होगी। Okay,
I hope friends video आपको जरूर अच्छा लगा होगा। इसी प्रकार अच्छे अच्छे वीडियो देखने के लिए हमारे साथ जुड़े रहिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, हमारे वीडियोज़ को अपने दोस्तों में शेयर कर दीजिए, हमें लाइक कर दीजिए। फिर से मिलते हैं नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए टाटा बाय बाय।